हलो दोस्त आप देखरें, साइंटेक वीजन उटो बिंदी चैनल, मैं हूँ संजे, स्वागत करता हूँ अब सभी का दोस्त आप लोग के काफी सारे कमेंट के रिपलाई में मैं लेकर के आगया हूँ बेस्ट एक्सटर्नल SSD की वीडियो, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि बेस्ट SSD एक्सटर्नल कौन सा आपको लेना चाहिए तो आगे डायरेक्ट हम मुद्दे पर आते हैं, तो सबसे पहला जो SSD है वो है WD का पासपोर्ट SSD, ये मॉडल आज के रिपलेक्ट में बहुत ही जबरदस्ट चाया हुआ है उसका रिजन ये है कि इसकी स्पीड बहुत ही अच्छी आपको मिल जाती है अगर इसके स्पीड की अगर हम बात करें, तो 1050 MB पर सेकेंड इसकी रिड स्पीड होती है और 1000 MB पर सेकेंड इसकी राइट स्पीड होती है और ये जो है Windows आरे Mac दोनों के लिए ही बिल्कुल भी कमपेटेवल है तो ये आप जो है external SSD भाई कर सकते है, बहुत ही compact होता है और बहुत ही speed होता है, बहुत ही जादे cell है इसकी उसके अलावाइस की availability की अगर हम बात करें, तो ये आपको मिल जाता है 500 GB, 1 TB, 2 TB और 4 TB तक में जो है ये अवलेबल है और colors की अगर हम बात करें, तो ये जो है जैसे क्या पर देख पा रहे है midnight blue, gold color, red और space gray color में ये मिल जाता है price की अगर हम बात करें, तो ये हमेसा up and down होता रहता है 500 GB के price की अगर हम बात करें, तो 37-8,000 के बीच में हमेसा बाहरी कर रहा होता है इसके अलबा और किसी का price जानना है, तो description में दिये गए link पर click करके आपको price देख सकते हैं ये सिर्फ जो है information के लिए वीडियो है, next की अगर हम बात करें, तो वो है SanDisk का stream pole table, ये बहुत ही stream pole table है, बहुत ही small है, बहुत ही छोटा है आप इसको kitchen के अंदर भी use कर सकते हैं, बड़ा ही खुफसूरत SSD है और इसका speed भी just वही है, जो आपने WD का देखा यानि कि इसका भी speed जो है 1050 MB per second ready speed है, और 1000 MB per second right speed है और 5 साल की warranty के साथ में ये आता है, और इसका भी price वही साथ से 8000 के बीच में वैरी कर रहा होता है 500 GB के अगर हम बात करें, availability के अगर हम बात करें, तो ये भी आपको मिल जाता है 500 GB, 1 TB, 2 TB और 4 TB तक में जो है आपको ये मिल जाता है, कलर में सिर्फ आपको ये ही मिलेगा ब्लेक कलर के साथ में, और बहुत ही प्यारा कलर होता है ये, और बहुत ही high speed अगर आपको SSD चाहिए तो आप इसको buy कर सकते हैं, उसके बाद आप next की बाद करते हैं, अगर आपका budget कम है, सस्ते में अगर आपको चाहिए तो बड़ा ही portable, इससे भी portable जो आपने पिछला देखा, उससे भी portable चाहिए तो आप ये देख सकते हैं, transcend का ये 240 GB, budget कम है, जादे space की ज़रूरत नहीं है, तो आप ये 240 GB ले सकते हैं, लेकिन इसके साथ में portable तो है ये, लेकिन इसके साथ में आपको थोड़ा सा speed से भी आपको compromise करना पड़ेगा, क्योंकि अगर इसके speed की अगर हम बात करें, तो 520 MB प सेकेंड इसका जो है right speed है, तो इस तरीके से अगर आप best SSD ढूण रहे हैं, तो इन में से कोई साभी आप buy कर लीजिए, आप बहुत ही खुशाल लएगे, दोस्तों वीडियो कैसा लएगा पिर जब कमेंट में बताएं, अगर अची वीडियो का लाइक कर दें, दोस्तों के स सूबस्तों है, तोस्तों के साथ कर दो स्वशकिन को अटें, छिम्रा कर दो दोस्तों को क & अज़ हैं, ओम बताएं के साथ और